हेलो सुदेंट दो दूसमा प्लुक का स्वागत है और आज की टेक्नियोस शुरू करेंगे उससे पहले दोस्तों आप लोगों ने मेरे सैमसंग गेलक्सी M30S वाले वीडियो को ट्रेंडिंग पर चड़वा दिया मैंने देखा था तो कुछ 28-29 पर था अभी कुछ 30 के उपर हो गया होगा पता ने लेगन बहुत बश्युक्रिया दोस्तों ऐसे अन्बॉक्सिंग वीडियोस को भी आप ट्रेंडिंग पर डाल देते हो कभी टेक्निय चले जाती है सब आपका प्यारों सपोर्ट है मोटिवेट करते रहिए लाइक्स और सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी करने ना बहुत सारे अन्बॉक्सिंग सर्प्राइजिस आप लोग पेंडिंग है इस महीने में होने वाला है जो बहुत मजाएगा गर्म गर्म टेक होई चुका है हम भी स्मार्ट हो गया है लेकिन टीवी भी आजकल स्मार्ट है आपको तो पता ही है और बहुत सारे कंटेंट्स हम टीवी में देखते है और इंडिया के जो सर्वे निकल के आया तो उसमें पता चलता है कि लोग इतने कंटेंट्स देखते टीवी में क्या ब बात करता हो जिसे कि चिप ओन फिल्म या फिर पीसी बीए वगरे यो चीजे थी इन में जो ड्यूटी लगती थी वो अब घटाई जाएगी इसके द्वारा क्या होगा दोस्तों कि नेक्स टाइम जब भी आप कोई भी स्मार्ट टीवी इंडिया में पर्चेस करते तो उस पे तीन से चार परसेंट आपको प्राइस कम देखने को मिलेगी जी हाँ तो जो कंजूमर से जो हम लोग है फ्यूचर में दोस्तों जब से ये लागो हो जाएगा उसके बात से हम सभी लोगों को और भी कम प्राइस केंद स्मार्ट टीवी से इंडिया में मिलेंगे चाहिए फिर वो शाओमी की हो फिर वो सैमसंग की हो सोनी को हो मोटरला को किसी की भी टीवी हो तो ये अब यहाँ पर होने वाला है तो 5% पहले थी अब उसको घठा दियाएगी और उसके इंडिया से रिगार्णिंग गूगल हर साल वैसे काफे सारे नए अनॉंसमेंट करता है और इस बार भी गूगल ने वैसे ही किया है और सबसे पहले बात करता है तो गूगल नहीं हाँ पर वोड़ा फोन आइडिया फोन लाइन इसका मतलब यह दोस्तो कि अब आप ओफ-ला गूगल एसिस्टेंट की मदद आप वोईस कॉल से ले सकते वोड़ाफोन आइडिया के जरी इस नंबर पर कॉल करके गूगल ने पार्टिशिप कर दिया है जो विडाउट इंटरेट काम करता है इवन 2G भी कनेक्शन होगा तो भी यह काम करेगा तो यह पार्टिशिप उन ने किया है जो बहुत यची बात है वैसे दोस्तों इंटरप्रेट मोड भी यहाँ पर आ चुका है जो इंगली शुर् करना है डॉमिन उस्तों डैरेक्ली गूगल से कर दिये और काफे सारे फिटनेस से रिगार्डिंग एप से उनमें भी आप इनका फाइदा उटा सकते है वैसे उसके अलावा दोस्तों गूगल इंडिया में अपना खुद का आर्टिशिल इंटेलिजेंस लैब ओपन करने की प्लानिंग किया है जिसको गूगल बोलता है गूगल रिसर्च लैब यह बैंगालूरु के अंदर होने वाला है गूगल वहाँ पर इंडियन स्पेसिफिक चीज़ों पर काम करेगा कि इंडियन ओडियन्स की क्या नीड है एप में क्या इंप्रूमेंट्स करना है या अब अन लेंगव जिसको भी स्कैन कर सकते और उसमें बहुत सारे चीज़े और कर सकने गूगल लेंट्स की में बात कर रहा हूँ Bolo app के साथ में बोन ने जो partnership किया था उसमें भी काफे सारे और Indian languages को जो वो add कर दिया है उसके अलावा भी Google Pay भी काफे सारे नई चीज़े लेकिया है तो यह सारे चीज़ें वो लोग कर रहे है और भी यह event चलता जा रहा है Google for India का 2019 तो जो important updates से मैंने आपको यहाँ पर बता दिया आप देखते हैं कौन से updates हमें कितना जल्दी मिलते हैं और कितने दिन बाद मिलते हैं यह तो मैं आपको जरू से बता दूगा यहाँ पर दोस्तों finally gamers जो वो ready हो जाओ क्योंकि यहाँ पर आप सभी लोगों को call of duty mobile first October से officially जो वो play store और iOS में जो वो देखने को मिलेगा मतलब app store में जो वो देखने को मिलेगा वैसे यह फिलाल के लिए pre registration वारा scene था तो जो लोग register के थे तो उनको खेलने मिलता था लेकिन बात में बंद हो गया तो क्योंकि वो server Canada वगेरा का लफ़ड़ा चलड़ा तो वीपेन लगा गया बहुत जोल्ड़ाल करना पड़ता था लेकिन अभी कुछ भी नहीं करना है first October से play store में और app store में यह आ जाएगा call of duty mobile आप जाके खेल सकते है वैसे यह बहुत तगड़ा गेमें एकदम classic गेमें मुझे परसनली कहूं दोस्तो अनेस्टी PUBG की बात अलग है PUBG की बहुत फैन से लेकिन मुझे परसनली call of duty बहुत पसंद आता है और मैं यह गेम ज़रूर खेलूगा और इसके पर वीडियो भी बनाएंगी बहुत कुछ करेंगे क्या आप excited है आप मुझे वैसे comment करके बताओ मज़ा आता है मुझे comment में लड़ाई करवाने के लिए बहुत मज़ा आता है PUBG या call of duty comment करके बता सकते है तो क्या हम दोस्तों finally HMD ने इंडिया में अपने Nokia 7.2 को जो वो launch कर दिया है जी हाँ Nokia 7.2 इंडिया में officially launch हो चुका है और price जैसी मुझे लग रहा था कि कम होगी थोड़ी कम तो किया है लेकि नहीं आपको दो variants में मिलता है 464 जो कुछ 18,600 रुपे का है और एक 664 मिलता है 19,600 का है आप हमें पता है इसमें क्या है डिस्प्रे तो आपको अच्छा मिलता है यह वाटर डॉप नौच है और HDR10 certified है वगड़ा है लेकिन आपको Snapdragon 660 वाला processor मिलता है जो भी हमें फिलाल के लिए अंडर 10,000 में देखने को मिलता है और Android 1 ऑविसली मिलता है साड़ती नजर में इसकी वैटरी पे च्रिपल क्यामरा है 48 मेगा प्रिसल के साथ में वगरा वगरा ठीक है एक चीज़ यह है दोस्तों कि आप कमेंट करके बताईए मैं आपको यहाँ पोल भी देता हूँ यहाँ पर आप मुझे बताईए कि क्या मैं Nokia 7.2 का अनबॉक्सिंग करूँ नहीं करूँ वो आप मुझे यहाँ पर वोट करके जरू से बताना तो यहाँ पर दोस्तों Instagram अभी से जितने भी जो celebrities है और जितने भी जो post वो लोग करते है regarding cosmetic surgeries और जो भी weight loss के जो products वो लोग दालते है ऐसे post को वो लोग जो निकाल देंगे और अगर बच्चे 18 साल के नीचे है तो उन लोगों को दिखाएगा है नी उन लोगो restrict कर देगा यह चीज़ देखने के लिए अला कि यह चीज़ बहुत पहले कर देना चाहिए क्योंकि हमें पता है जो influencers होते है न बाई वो एकदम ही blind products के मतलब कुछ भी कर दालते है जैसे कि अभी इतना मोटा आदमी है वो उसने वो किया बाद में दिखा रहे है तो पतला हो गया तो यह एकदम फेक है यह सब चीज़ नहीं होना चीज़ और ऐसे चीज़ों के खिलाफ अभी Instagram हो चुका है और अगर इससे रिगारिंग कोई भी post आता है cosmetic surgeries कोजवी कर दो बड़ी नाक को इतना कर दो या जो भी वगएरा वगएरा या मुगोरे मोटे काले हो जाओ या यह जो भी चीज़ हो दी है इस चीज़ को अभी Instagram हटाने वाला है इंडिया में आल अवर दे वर्ड सब्जेक होने वाला है वैसे क्या आपको लगता है यह चीज़ सही है गलत है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो यहां पर दोस्तों शाओमी की तरफ से ख़वर आ रही है और भाई अचानक से आज सुभे शाओमी ने ट्विटर पर सबको जो वो सर्प्राइस कर दिया जिहां आल इन दे ब्लू शाओमी ने यहां पर ट्विट करके ऐसे बताया कि वो इंडिया में अपने रेड्मी 8A को जिहां इंडिया में 25 सब्टेंबर को लाँच कर देगा 7A अभी दो महीने पहले ही आया था और अचानक दो महीने बाद रेड्मी 8A आ रहा है यह इंडिस्ट्री को क्या हो गया मुझे समझने आ रहा है हाला कि यह competition में इतने जादा involved हो गए कि इस चकर में बार बार continuously एक के बाद एक अपने नए phones launch कर रहे है जिससे हमें confusion हो रहा है कि हम बोले आप जिसने 7A ली आरेगा बोल रहा है यार में थोड़ा टम वेट कर लेता तो मैं 8A ले लेता वैसे उन्होंने ट्विट करके बोला कि दमदार Redmi 8A आ रहा है और नीचे उन्होंने हिंट दिया है पहला हिंट दिया है 5++++ तो मतला 5000 इमिच के आपको उसमें बैटरी मिलेगी यह पहला हिंट है और आप देखेंगे नीचे जो पोश्टर उसमें लिखा है आपको दिखा र देखेंगे तो यहां पर थोड़ी बहुत इंप्रूमेंट मिलेगी 25 तारिक को होगा क्या प्राइस होगी क्या कुछ होगा मैं आपको अन्बॉक्सिंग भी जरूस अपने चैनल पर दे दूँगा तो यहां पर दोस्तों वन प्लस के जो टीवी होगी इंडिया में ऑविसल होगा जो 55 इंच के साथ में QLED वगरा होगा और जो एडिशनल जो फीचर्स होगी वो तो सेव होगा आपको स्क्रीन साइज और स्क्रीन की जो क्वालिटी इसमें थोड़ी बहुत फर्क मिलेगे और Q1 प्रो होगा जो 65 इंच का होगा जो HDR10 और अलग अलग तरीकी के उनका खुद का जो गैमा कलर जो लोने बोला था वो फीचर के साथ में भी आ सकता है और बहुत कुछ इसमें आपको मिलेगा तो यह दोनों आये हैं लिश्ट होकर रिस्पेक्स थोड़ी बहुत निगल कर आईए और प्राइस बहुत महंगी होने वाली है ऐसा यहाँ पर बता तो यहां पर दोस्तों वीवो की तरफ से खबर आ रही है और दोस्तों वीवो का जो यूटेन यह जो स्मार्टफोन है फाइनली अभी गीक बैंच पर जो वो लिश्ट होकर आ चुका है जो कुछ मेरे क्याल से चोवीस या याद नहीं आना मुझे या चोवीस सब्टेंबर प्राइस पर दिखा रहा है जो पहले मुझे वैसी लग रहा था कि यही होगा वाटरॉप नॉट्ट वाली डिस्पे होगी बड़ी सी बैटरी होगी कुछ मेरे का शांजिंग अगरा भी आपको मिलेगा चार्ट जीग जो गीक बेंच पर दिख रहा है तो कुछ वैसा होग अब मुझे पता नहीं क्या प्राइस पर ला रहा है 665 अभी रियल में 5 है रेड्म नोटेट है जले पर नमक छिड़ा कर रहा होता आया इंडिया में और उसके बाद फिर अभी एक और फोन आया था में भूल गया ओपो का सम्धिंग होता और अभी आ रहा है तो स्नैप्ड पे कोई बैटरी पे कोई डिजाइन पे कोई प्रोसेसर पे और हम सभी इसका इस्तिमाल करते हैं और इंडिया में भी दोस्तों क्वाटरली हमें पता है कि स्मार्टफोन की जो शिप्टमेंट्स वो कितना ज्यादा बढ़ती है वैसे दोस्तों एक बहुत इंटरेशिंग सर हमको सबसे ज्यादा पसंद आती है 99 पसंद लोगों नहीं का ओपर से रिगार्डिंग बोला लोगों ने क्यामरा हमें बहुत पसंद है इसमें भी 99 पसंद लोग नहीं का उसके अलावा दोस्तों 90% यूजर्मी के ऐसा बोलते है कि फोन की ओवर जो रिलाइबिरिटी है वो जो 82% लोग बोलते हैं कि इसकी आफ्टी से समय काफी बढ़िया लगती है और लिश्ट रिटर्न स्मार्टफोन की लिश्ट में सबसे ज्यादा नंबर वन पर सैमसंग है और उसके बाद रियल मी आता है रैंडम ली दोस्तों यह सर्वे किया गया था जहां पर बताया जात है क्या आपको बता कि गूगल दोस्तों 1999 के अंदर एक मिलियन डॉलर के अंदर अपने आपको सेल करने के लिए निकला था मैं 1999 की बात कर रहा था और वो जो कंपनी जिसको सेल कर रहा था वो एकसाइटी उस वक्त एकसाइट में रिजेक्ट कर दिया था आज वो पश्टा अतार हूंगा मिलते हैं आप से एकले वीडियो में एक ने वीडियो के साथ तिल रहने वी ग्रेट डे एंड आल्वेस कीप स्माली कर दो दो झाल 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 झाल